Hello students, welcome to my channel doctor Jyoti physics lecture. आज का मेरा टॉपिक क्या है? B.HU 2021 का M.SC Physics का जो एंट्रेंस एग्जाम हुआ था उसी का सॉल्यूशन मैं डालने जा रही हूँ। तीन लेक्चर्स मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ। This is my fourth lecture. Okay, first question मेरा क्या है? The value of the determinant is, इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू क्या हो सकती है? तो ये मैंने डिटर्मिनेंट लिया, इसको मैंने एक्सपेंड किया प्लस माइनस प्लस से, फाइव स्क्वेयर तो क्या हो गया, five four into five six minus five five into five five minus five cube, इस रो को छोड़ दो, इस कॉलम को छोड़ दो, five three into five six minus five four into five five, यही मैंने लिखा है, plus five raise to power four, five five into five three minus five four into five four. अब आपको पता है बेस सेम है तो ऐड हो जाती है power, five four plus six क्या फाइव टेन हो गई, यहाँ से फाइव टेन और यहाँ से माइनस फाइव थ्री यानी five nine minus five nine plus five four into five eight minus five eight, ये कैंसिल, ये कैंसिल, ये कैंसिल, आंसर मेरा आ गया जीरो। ऑप्शन में है zero, yes, second option is right answer. Okay, next question. Next question मेरे पास पैरिटी ऑपरेटर का क्वेश्चन था, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कंसेप्ट देखने के लिए। कौन सा आइगन फंक्शन जो है पैरिटी ऑपरेटर का आइगन फंक्शन नहीं है? मेरे पास चार ऑप्शंस गिवन हैं, मैंने एक एक को सोल्व करके दिखाया है और कौन सा मुझे नहीं मिला है। पैरिटी ऑपरेटर क्या है? अगर मैंने साई एक्स का फंक्शन है लाइक, तो साई को अगर मैं माइनस एक्स में चेंज कर रही हूँ तो मुझे कुछ आइगन वैल्यू मिले, प्लस माइनस साई आई, तो एक्स को मैंने माइनस एक्स में चेंज किया तो ये psi x plus psi minus x second option ले लिया, इस पे मैंने पैरिटी ऑपरेटर लगाया, क्या करेगा, साई एक्स में एक्स को माइनस एक्स में चेंज कर देगा, माइनस एक्स को प्लस एक्स में, तो ये कुछ इसी फॉर्म का बन रहा है, यस, प्लस वन ही है eigen value, psi minus x plus psi x. Eigen value मेरे पास क्या आ रही है, P psi x plus psi minus x क्या है, इक्वल टू प्लस वन, तो ये तो पैरिटी ऑपरेटर हो गया मेरा। अब मैंने इस पे लगाया psi x minus psi minus x पे, क्या करेगा, एक्स को माइनस एक्स में चेंज करेगा, यस, माइनस माइनस एक्स को एक्स में चेंज करेगा। अगर मैं माइनस कॉमन निकाल लूँ तो क्या आ रहा है, psi x minus psi of minus x, तो माइनस वन आइगन वैल्यू आ रही है, बाकी डिटो आ रहा है वेव फंक्शन, तो ये भी कुछ इस फॉर्म में आ गया, आइगन वैल्यू दे रहा है। थर्ड ऑप्शन मैंने लिया जो डी ऑप्शन था, psi x into psi of minus x, x को मैंने माइनस एक्स में चेंज किया, माइनस एक्स को प्लस एक्स में, तो वैल्यू क्या दे रहा है मेरी, प्लस वन दे रहा है, yes, it is also eigen function of parity operator. बचा मेरे पास साई ऑफ एक्स, इसको मैंने माइनस ऑफ एक्स में चेंज किया तो ये कुछ इस फॉर्म में नहीं दे रहा है कि कुछ आइगन वैल्यू आ गई हो और साई एक्स हो, तो ये मेरा आइगन फंक्शन नहीं है पैरिटी ऑपरेटर का, सो करेक्ट ऑप्शन is one. मुझे कौन सा बताना था जो इन वेव फंक्शन में से पैरिटी ऑपरेटर का आइगन फंक्शन नहीं है, so correct option is one. Okay, next question. Next question मेरे पास सिंपल क्वेश्चन था, न्यूटन रिंग एक्सपेरिमेंट जब हम कर रहे हैं तो मेरे पास रिंग्स बनती हैं, if you remember this one, ये रिंग्स बनती हैं, सेंट्रल वाली डार्क है, ब्राइट है, वो सब। तो इतनी डिटेल में मैं नहीं जाऊंगी। रिंग्स किस फिनोमिना की वजह से बन रही है, स्कैटरिंग प्रोसेस हो रही है, इंटरफेरेंस हो रही है, डिफ्रेक्शन हो रही है या पोलराइजेशन हो रही है। तो यहाँ पे रिंग्स किस वजह से बनती हैं, इंटरफेरेंस की वजह से होती है। तो right option is interference. Okay, next question mathematical physics का क्वेश्चन है। The value of the integral, ये है मेरा गामा फंक्शन पे बेस्ड है। ये कंसेप्ट ये लगा लो आपका हमेशा पूछा जाएगा, इवन आफ्टर एमएससी भी आप कोई एंट्रेंस एग्जाम दोगे, नेट वगैरह का, गेट का, वहाँ भी आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो इस फॉर्मूले को याद रख लें, मैंने फॉर्मूला यहाँ लिख दिया है। ओके, सोल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। Zero to infinity exponential of minus x square x raise to power nine d x. क्या होता है मेरे पास general formula, zero to infinity x raise to power m into exponential of minus alpha into x raise to power n d x. ये होता है जो एक्सपोनेंशियल में एक्स की पावर है n, one by n gamma of क्या हो जाएगा m plus one by n और होल डिवाइडेड बाई अल्फा जो मेरा है raise to power m plus one by n. जो गामा के अंदर पावर आ रही है m plus one by n, वही अल्फा की पावर आएगी। ओके, यहाँ से इन दोनों फॉर्मूले को मैं कंपेयर करूँ तो एम मेरा क्या दिख रहा है नाइन है, एन मेरा क्या दिख रहा है टू है। तो इसी फॉर्मूले में वैल्यूज़ रखिए, वन बाई टू हो गया मेरा gamma m plus one by n यानी nine plus one by two, और अल्फा क्या है वन है। यहाँ से कंपेयर करूँ तो मैं one raise to power five, five ही होता है जो, सॉरी वन ही होता है, तो one by two gamma five. अब गामा एन क्या किसके इक्वल होता है मेरा, gamma n is equal to n minus one factorial. तो ये क्या हो गया फोर फैक्टोरियल, तो ये one by two into four factorial की वैल्यू रख लो, four into three into two into one, two से टू कैंसिल, आंसर मेरा आ गया ट्वेल्व। ट्वेल्व ऑप्शन में है, yes, second option is right answer. Okay, next question. Just मैं अपने बेसिक्स को अप्लाई कर रही हूँ और क्वेश्चंस को सोल्व किए जा रही हूँ, तो इसी तरह से आप फॉलो कर सकते हैं। Okay, next question. Okay, next question मेरे पास सेल मॉडल का आया हुआ है। मुझे ग्राउंड स्टेट की स्पिन एंड पैरिटी बतानी है। न्यूक्लियाई मेरे पास है twenty eight fourteen silicon. Cell model पे मैंने भी लेक्चर डाला हुआ है, तो अगर आपको अपने बेसिक्स रिवाइज करने हो तो वहाँ से कर सकते हो, प्लेलिस्ट में मिल जाएगा न्यूक्लियर जो है फिजिक्स की। ट्वेंटी एट सिलिकॉन फोर्टीन कैसे है ये? नंबर ऑफ प्रोटॉन्स मेरे पास फोर्टीन है, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स क्या रह गए twenty eight minus fourteen, fourteen. Okay, तो मैं फिलिंग बता रही हूँ अपनी सेल के अंदर कैसे फिलिंग होती है किस ऑर्डर में। दोनों ही अगर आपको इवन दिख रहे हैं, यहाँ भी इवन है, तो ये तो आपको कंफर्म है कि टोटल एंगुलर मोमेंटम जो है जिसको आप ग्राउंड स्टेट की स्पिन कह रहे हैं वो क्या रहेगी, जीरो रहेगी। ओके, पैरिटी मेरे पास रहती है, पता नहीं दोनों ही इवन है। हमेशा किसकी वजह से आएगी स्पिन और पैरिटी, स्पिन का कंट्रीब्यूशन ओड, या तो मेरे पास नंबर ऑफ प्रोटॉन्स ओड हो या न्यूट्रॉन्स, लेकिन यहाँ पर ना ही प्रोटॉन्स ओड है या ना ही न्यूट्रॉन्स ओड है। तो मैं अपनी आती हूँ फिलिंग पे। ये नंबर ऑफ प्रोटॉन्स मेरे फोर्टीन थे, वन एस हाफ में टू जाएंगे मेरे, कितने जाते हैं मैक्सिमम, जो वन एस ये जे होता है लाइक मेरा two J plus one, two into half plus one यानी टू गई, one P three by two, two into three by two plus one यानी फोर गई मैक्सिमम इसमें। वन पी हाफ टू, ये ऑर्डर के लिए मैंने लेक्चर ऑलरेडी डाला हुआ है, सेल मॉडल्स पे पाँच छः लेक्चर डाले हुए हैं मैंने, तो यहाँ भी पता चल जाएगा कौन से लेवल्स में कैसे फिलिंग होती है, आप वहाँ से फॉलो कर सकते हैं। फिर आता है वन पी हाफ टू यानी two into half plus one two, one D five by two यानी two into five by two plus one यानी सिक्स, तो यहाँ तक मेरे फोर्टीन हो गई। और यहाँ पे डी में मैक्सिमम कितने आ सकते हैं, सिक्स ही तो आ, यहाँ पे कितने आ सकते हैं, तो यहाँ पे सेल मॉडल के अकॉर्डिंग डी में मेरे मैक्सिमम कितने आ गए, जो है सारे आए वो क्या है, पेयर्ड हैं। ओके, नेक्स्ट यहीं पे मैं देख रही हूँ इसी तरह से मेरे मैक्सिमम सिक्स आ सकते हैं, two into J plus one यानी two into five by two plus one, six हो गए। इसी तरह से न्यूट्रॉन्स की फिलिंग की वो भी मैक्सिमम चौदह ही है, तो फाइव बाई टू तक गई। तो लास्ट अनपेयर्ड होता तो मैं देख लेती किस में जा रहा है मेरा, लेकिन यहाँ पे तो पेयर्ड है, वही मेरा टोटल एंगुलर मोमेंटम या जिसको स्पिन कह रहे हो वो आ जाता। तो पेयरिंग यहाँ पे हो रही है फाइव बाई टू में। अब मुझे देखना है टोटल जो मेरा है स्पिन तो हो गई जीरो क्योंकि सारे पेयर्ड हैं। और पैरिटी कैसे देखते हैं, minus one raise to power L, last मेरा लाइक डी में जा रहा है तो minus one raise to power D की क्या होता है, L value two, minus one raise to power square यानी प्लस वन, तो जीरो प्लस हो गई और फाइव बाई टू में जा रहा है, डी में जा रहा है तो प्लस, तो ये आंसर मेरे पास हो गया five by two zero plus. Okay, next question. Next question में मुझे फिर लिस्ट मैच करनी थी, तो क्वेश्चंस क्या हैं, ये हैं हैमिल्टन, जैसे कि मैंने भी डाला हुआ है हैमिल्टन वेरिएशनल प्रिंसिपल, तो हैमिल्टन का नाम आते ही लेक्चर भी मैंने ऑलरेडी डाला हुआ है, हैमिल्टन से आप समझ सकते हैं हैमिल्टन वेरिएशनल प्रिंसिपल, तो आपका ए मैच हो रहा है थर्ड से। ओके, केपलर, केपलर जो है हमेशा central force problem two dimensional को एक्सप्लेन करता है, तो ये भी सीधे सीधे आपको दिख गया होगा। डी मेरा जा रहा है टू पे, यानी डी टू पे जाने वाले दो तीनों ऑप्शन है, और हैमिल्टन ए मेरा जा रहा है थर्ड पे, ये तीन ऑप्शंस हैं। अब मुझे क्लेरिफाई करना है नेक्स्ट आगे, आगे क्या रहेगा मेरा, डी एलम्बर्ट, डी एलम्बर्ट का क्या है, डी एलम्बर्ट मेरा वर्चुअल वर्क है, यानी बी में फोर्थ ऑप्शन जा रहा है, बी में फोर्थ ऑप्शन जा रहा है, तो अब बचा मेरे पास कौन सा, रिले, रिले मेरे पास क्या है, डिसिपेशन फंक्शन। तो यहाँ से आपका ऑप्शंस वही मैंने लिख दिए, हैमिल्टन मेरा वेरिएशनल प्रिंसिपल है, केपलर मेरा टू बॉडी सेंटर प्रॉब्लम है, डी एलम्बर्ट मेरा वर्चुअल वर्क है, और रिले मेरा किसको बता रहा है, डिसिपेशन फंक्शन को। अब मैं आंसर देख लेती हूँ, मेरा ए थर्ड है, डी मेरा टू है, <coughs> सॉरी बी मेरा फोर्थ है, और जो है सी मेरा वन है, तो I think second option is right answer. Okay, second है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे पास फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है, जो कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में मैंने तीन से चार लेक्चर डाले हुए हैं, आप उनको अगर रिवाइज़ करना चाहें बेसिक्स को तो वहाँ से रिवाइज़ भी कर सकते हैं अपना। तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में क्वेश्चन मेरा क्या था, in photo electric experiment maximum velocity जो एमिटेड फोटो इलेक्ट्रॉन्स की हो रही है वो वी है, चार्ज मेरे पास ई है, मास मेरे पास एम है। क्वेश्चन में बाय मिस्टेक एम में दिया हुआ है, वो फिजिबल नहीं है। मास ऑफ इलेक्ट्रॉन मेरा स्मॉल एम है, तो मुझे क्या बताना है कि स्मॉल स्टॉपिंग पोटेंशियल कितना होगा वोल्ट में। ये चार ऑप्शंस हैं। सबसे पहले अगर आपको याद हो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या होता है, ये मेरे पास मेटल सरफेस होती है, यहाँ पे मैंने क्या लाइट डाली है जो यूवी भी हो सकती है, विजिबल भी हो सकती है। तो यहाँ से क्या हो जाएंगे, इलेक्ट्रॉन्स इजेक्ट हो जाएंगे, फोटो इलेक्ट्रॉन्स जिनको कह रहे हो आप। तो कुछ एनर्जी ऐसी है जो ये एनर्जी मेरी थी, मिनिमम एनर्जी तो मुझे चाहिए ही चाहिए अगर मेटल की सरफेस से इलेक्ट्रॉन्स को निकालना है। जो मिनिमम एनर्जी होती है वो क्या होती है, वर्क फंक्शन, जिसको हम इलेक्ट्रॉन वोल्ट में डिनोट करते हैं। ओके, अब क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगर आपने मेरे फोर लेक्चर्स देखे हैं तो ईजिली ये क्वेश्चन का सोल्यूशन निकल गया होगा। सो, अब मैं काइनेटिक एनर्जी जो कह रही हूँ वो क्या है, हाफ एम we square, जो मैक्सिमम इजेक्टेड इलेक्ट्रॉन एक्वायर कर सकता है। और ये ई वी क्या है मेरे पास, जो है we stopping potential है, ये भी एक काइनेटिक एनर्जी हुई, ई चार्ज है। स्टॉपिंग पोटेंशियल मेरे पास है क्या, जब मैं अपने करंट को फोटो इलेक्ट्रिक करंट मेरा वर्सेज इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जो है, सॉरी पोटेंशियल के साथ आपने करंट का ग्राफ देखा होगा, आई वर्सेज we रहा होगा मेरा। तो यहाँ पे अगर मैं अपना नेगेटिव डायरेक्शन में जिसको रिटार्डेड पोटेंशियल कह रहे हो अप्लाई किया है, तो करंट मेरा क्या हो गया होगा, जीरो हो गया होगा। ये था मेरा, ये मैक्सिमम था, तो यहाँ रिड्यूस होके जीरो पे आ गया होगा। तो स्टॉपिंग पोटेंशियल है we. Okay, तो यहाँ से वी की वैल्यू चाहिए मुझे, half M V square by E आ गया। यहाँ से we square by इसको इस फॉर्म में लिखा हुआ है टू ई बाई एम, और ये ऑप्शन में कहीं गिवन होगा आपको, second option is right answer. Okay, photo electric effect काफ़ी इंपॉर्टेंट, अ, जो है इफेक्ट है, इसको आप रिवाइज कर सकते हैं। ओके, thanks all. अगर आपकी कोई क्वेरीज हैं तो आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं, सो that मैं और इम्प्रूव कर सकूँ। Okay, thanks all.